नमस्कार भाई, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो भाई आज का जो हमारा टॉपिक है ये थोड़ा सा स्ट्रैटेजी वगैरह से हटके ही होने वाला है टाइपिंग पे, कि हम टाइपिंग कैसे स्टार्ट करें। अगर आपने जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म भरा है इसीलिए आप इस वीडियो में आए होंगे, और अगर आप जूनियर असिस्टेंट में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको एक बात तो पता होगी कि आप बिना टाइपिंग पास करे जूनियर असिस्टेंट नहीं बन सकते दिल्ली गवर्नमेंट में। दिल्ली गवर्नमेंट में या किसी भी गवर्नमेंट में आप बिना टाइपिंग पास करे जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर नहीं लग सकते। अब वो बच्चे जिनकी टाइपिंग बिल्कुल ज़ीरो है, उन्हें पता नहीं है कि टाइपिंग कैसे स्टार्ट करनी है, आप अपने घर से भी टाइपिंग सीख सकते हैं और 50-60 की स्पीड पे जा सकते हैं। बिल्कुल आपको कोई इंस्टीट्यूट जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई ट्रेनिंग सेंटर जाने की ज़रूरत नहीं है जो आपको ये सिखाते हों, ठीक।
Watch my these blockbusters on.
आप अपने घर पे बैठ के अपने कमरे में ही अपनी टाइपिंग ला सकते हैं और इस एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। तो इसी बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आप ये सब कैसे कर सकते हैं। तो टॉपिक आपको पता चलेगा टाइपिंग कैसे स्टार्ट करना, how to start typing from zero to fifty plus word per minute की स्पीड आप कैसे अचीव कर सकते हैं अपने घर में ही, ठीक। तो भाई सबसे पहले तो जो टाइपिंग करने के लिए आपके पास नीडिंग कुछ चीज़ होनी चाहिए ना, दो तीन चीज़ होनी चाहिए आपके पास टाइपिंग करने के लिए। सबसे पहले में है आपके पास कोई फ़ोन हो, कोई टैबलेट हो या कोई पीसी, लैपटॉप, कुछ भी हो, आपके पास एक चीज़ तो होनी चाहिए। तो ज़्यादातर के पास यहाँ पे स्मार्टफोन ही होगा, मैं ये अंदाज़ा करके चल रहा हूँ कि सबके पास फ़ोन ही होगा। किसी के पास टैबलेट वगैरह या कुछ है या लैपटॉप है, पीसी है, तो उनको तो पता ही होगा, है ना। आपके पास इससे एक स्मार्टफोन होना चाहिए। दूसरा, आपके पास एक ओटीजी केबल होनी चाहिए जिससे आप अपने कीबोर्ड और अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकें। तीसरा, आपके पास एक कीबोर्ड, एक कीबोर्ड होना चाहिए, ठीक है भाई। एक कीबोर्ड अच्छी सी कंपनी का। दो मिनट रुको भाई, बस दो मिनट। जी भाई आ गया। तो भाई तीसरा, आपके पास एक कीबोर्ड होना चाहिए। अब कीबोर्ड बच्चों में डाउट आएगा कि भैया कैसा ले, कौन सी कंपनी का ले। तो भैया कीबोर्ड आपको एक ही बार लेना है अपनी ज़िंदगी में, बार बार आपको कीबोर्ड नहीं लेना। तो मैं थोड़ा सजेस्ट करूँगा कि 300-400 का अपना बजट रखें। वैसे आपको मार्केट में 150-200 का भी कीबोर्ड मिल जाएगा, पर उसकी की इतनी सॉफ्ट नहीं होती और वो आपको टाइपिंग करने में करेगी दिक्कत। तो अपना थोड़ा सा 300-400 का बजट रखें, क्योंकि आपको एक ही बार लेना है, दोबारा आपको कीबोर्ड लेना नहीं है। और आपको कोशिश करो कि एचपी का मिल जाए या डेल का मिल जाए, या एक लॉगिटेक आती है, मेरे पास लॉगिटेक का ही है, तो इन तीनों के जो की दबती हैं, ये ये दबती हैं थोड़ी सॉफ्ट। और आपको जो एग्ज़ाम सेंटर पे जो टाइपिंग करने के लिए मिलेगा वो भी हो सकता है या तो एचपी का मिले या फिर डेल का मिले, इन दोनों में से ही किसी एक का होता है, ठीक है। तो वो आप अपने हिसाब से देख लें, 300, 400, 500 तक में कोई एचपी डेल का आप अच्छा सा कीबोर्ड ले लें जो चलने में सॉफ्ट हो। एक ओटीजी केबल ले लें और अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करके, अब मैं आपको बताता हूँ आपको टाइपिंग स्टार्ट कहाँ करनी है, कैसे करनी है, ठीक है। ये सामान, ये सारी चीज़ एसेसरीज हो गई, ये चीज़ हमारे पास होनी चाहिए। फिर आपको जाना है सिंपली गूगल पे, आपको लिखना है टाइपिंग प्रैक्टिस। टाइपिंग प्रैक्टिस आप लिखोगे, आपके पास ये पूरा पेज खुल के आ जाएगा, जो मेरे पास खुल के आया वही आपके पास भी खुल के आएगा, ठीक। अब आपको इसमें से कौन से आपको पहले पे नहीं जाना, कीबर वाले पे नहीं जाना, टाइपिंग डॉट कॉम पे नहीं जाना, आपको जाना है इस पे टाइपिंग टेस्ट डॉट कॉम। चाहे तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा डायरेक्ट। आपको इसको करना है ओपन, ठीक, जो भी आपके फ़ोन में क्रोम वगैरह हो, इससे आपको ओपन करके, अरे हो जा भाई, कैसे होएगा, होएगा भाई तो रुक जाओ, होएगा, ठीक। इसे आपको ओपन करके <clears throat> आप आ गए यहाँ पे। आपको यहाँ क्या करना है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे कुछ लेसन्स दिए हुए हैं, touch typing, speed building, number rows, है ना, और आपके सिंबल्स, टेन की नंबर पैड, ये सब आपके ये दिए हुए हैं इन्होंने। <clears throat> आपको अपना कीबोर्ड से फ़ोन कनेक्ट करके आपको खोलना है टच टाइपिंग। ये टच टाइपिंग में आपको दिख रहे होंगे चौदह लेसन्स। ये चौदह लेसन्स पे ग्रीन ही इसलिए हैं क्योंकि ये मैंने कंप्लीट कर ली हैं, इसलिए मैंने भी स्टार्टिंग में यहीं से करा था, इसलिए मेरे को पता है। आप लेसन वन स्टार्ट करेंगे, ठीक, आपको दिखा रहा है नौ मिनट का। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे क्या है इसमें। आप लेसन वन स्टार्ट करेंगे, आपका उन्नीस बीस मिनट का एक लेसन होगा। ये क्या करेगा, आपको जो है ना वर्ड याद करा देगा कि आपके कीबोर्ड पे जो भी आपके वर्ड हैं ए बी सी डी ऐसे ये जहाँ पे है ना वो आपको याद याद करा देगा। जैसे इस पे सब पे टिक लगा हुआ है, जैसे मैंने ये करे हुए हैं, इसको मैं एक बार काट देता हूँ। तो आप देखेंगे ये चौदह लेसन है। इसमें आपको पहले वो इंट्रोडक्शन और इनिशियल टेस्ट लेगा आपका, आपकी देखेगा क्या कुछ है, फिर आपको होम रो याद करा देगा, फिर लेटर्स आपका ई एंड आई याद याद करा देगा, फिर ergonomics and letter R U letter T U. तो ऐसे करके ना आपको वो पूरे अल्फ़ाबेट में छब्बीस के छब्बीस लेटर आपको, जब आप ये चौदह लेसन्स कंप्लीट कर चुके होंगे, आपको पता होगा कि आपके कीबोर्ड पे कौन सा वर्ड कहाँ है। आंख बंद करके भी आप उस वर्ड को दबा दोगे, इतनी मेरी गारंटी है। अगर आपने ये चौदह लेसन कंप्लीट कर लिए तो आप आंख बंद करके भी कीबोर्ड पे वो अपना वर्ड दबा दोगे जहाँ भी वो वर्ड होगा, आपसे जो भी बोला जाए, ठीक है। ये करने के बाद फिर आपको करना है स्पीड बिल्डिंग। स्पीड बिल्डिंग के सेवन टेस्ट हैं, ये ये कंप्लीट करने के बाद आपको नंबर लो एक बार देख लेनी है, नंबर रो करनी है, मैंने नहीं करी है अभी, पर हाँ मेरे को याद है इसके इसके बिना भी। आपको एक बार नंबर रो तक आपको कंप्लीट कर लेना है, सिंबल भी करने हैं आपको। आपको ये नंबर की पैड वाले आपको ज़रूरत नहीं है, ये टेन की नंबर पैड वालों की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सिंबल तक करना है। सिंबल तक आपका कंप्लीट करने में कम से कम मेरे को लगता है आपको एक महीना हो जाएगा। अगर आप बिल्कुल ज़ीरो हैं और आप टाइपिंग अपनी अचीव करना चाह रहे हैं चालीस से पचास, आपको सिंबल के सारे लेसन कंप्लीट करने में आपको एक महीने का टाइम हो जाएगा। और यही चीज़ अगर आप किसी इंस्टीट्यूशन पे जाओगे तो वो आपको तीन, चार, पाँच महीने भी लगा देगा इसी चीज़ में बहुत आराम से, क्योंकि उसको अपने पैसे बनाने हैं, सिंपल सी बात है। उसको आपको सिखाना भी है और अपने पैसे भी बनाने हैं, तो जितने लंबे टाइम तक वहाँ जाओगे उसके पैसे बनते रहेंगे, ठीक है ना। तो आप अपने घर में इसको एक मंथ के अंदर कंप्लीट कर सकते हो। और ये करने के बाद फिर आपको आना है दोबारा गूगल पे। अब आपको टाइपिंग प्रैक्टिस नहीं लिखनी, अभी दिखाता हूँ मैं आपको, एक बार ये बैक हो जाए। अब आपको टाइपिंग प्रैक्टिस नहीं लिखनी, अब आपको लिखना है टाइपिंग टेस्ट ऑनलाइन। फिर आपको यही चीज़ खोलनी है, यही सेम उस पर आना है आपको वेबसाइट पे, और यहाँ आपको अपना मिनट चूज़ करना है टेन मिनट्स का। टेक्स्ट में आपको मीडियम टेक्स्ट रख, रखना है हमेशा, और आपको कर देना है स्टार्ट टेस्ट। एक महीने वो लेसन करने के बाद जब आप यहाँ पे अपनी टेस्ट लगाओगे ना, तो आपकी तीस पैंतीस के आराम से आपकी स्पीड आपको देखने को मिलेगी। ये नहीं आपकी बीस बाईस की स्पीड आ रही होगी, आप तीस प्लस तो आप कर ही रहे होगे यहाँ पे स्पीड पे, ठीक है। तो ऐसे आप अपना घर पे बैठ के अपनी टाइपिंग अचीव कर सकते हो बहुत आराम से, आपको कहीं कोई इंस्टीट्यूशन कहीं कुछ जाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक महीना करके देखो, आप वो सारी लेसन ही कंप्लीट करके देख लो यार। आप बिल्कुल, अगर आपके मन में भी है आपको कहीं जाना भी है इंस्टीट्यूशन वगैरह, तो बिल्कुल ज़ीरो जाओगे, उससे अच्छा तो आप वो अगर सारे लेसन्स कंप्लीट करके जाओ तो आपके पास भी नॉलेज होगी, आपको भी पता होगा कि वहाँ मेरे साथ क्या होने वाला है ना। तो वो आपको सिखाएंगे और आपको पहले से चीज़ आती होंगी तो आपका भी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा अगर आपको जाना ही है तो। वैसे तो कोई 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 नीड नहीं है किसी चीज़ की। मेरी भी चालीस पैंतालीस स्पीड आ रही है, बहुत आराम से आ रही है, और आपकी भी आ जाएगी। एक महीना उन लेसन्स को कंप्लीट करो, फिर उसके बाद अपने टाइपिंग टेस्ट रोज़ आप आधे घंटे दस दस मिनट के तीन लगाओ। पहले दस मिनट का टेस्ट लगाया, पाँच दस मिनट रेस्ट लिया, फिर दस मिनट लगाया, फिर रेस्ट, फिर अपना दस मिनट का टेस्ट लगाया, ठीक। तो ऐसे अगर आप अपनी टाइपिंग करते हो तो मैं गारंटी ले रहा हूँ इस चीज़ की कि आप अपना जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट में फ़ेल नहीं होगे, ठीक है। आप अपना एग्ज़ाम निकाल के, क्योंकि इसमें एक जो मेन हडल है वो है भाई टाइपिंग की। एग्ज़ाम तो पास कर लेंगे बच्चे, पर इसमें जो मेन बच्चे जो बाहर होंगे ना भाई, वो होंगे टाइपिंग में। तो आपको अभी से अपने टाइपिंग पे ध्यान करके देनी पड़ेगी। जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, जो नहीं देख रहे वो जहाँ आए उनको वैसे ही रहने दो। आप देख रहे हो, आप अपना भला करो, ठीक। दुनिया का भला करने का ठेका हमने नहीं ले रखा, हमें नौकरी लेनी है, दुनिया से हमें कोई मतलब नहीं।
इस जूनियर असिस्टेंट का मतलब है भाई टाइपिंग जिसने निकाल ली उसकी नौकरी हो जाएगी। जैसे दिल्ली पुलिस में था ना, फिजिकल जिसने निकाल लिया उसकी नौकरी हो जाएगी, इसमें टाइपिंग जिसने निकाल ली उसकी नौकरी हो जाएगी, क्योंकि एग्ज़ाम की कट ऑफ इतनी हाई नहीं रहेगी, वही आपकी 120-30 पे सब कुछ निपट जाएगा, बस सारा खेल रह जाएगा आपका टाइपिंग का। तो भाई ये था मेरी तरफ से आपको इस वीडियो में गाइडेंस, मुझे यही देनी थी। जिस बच्चे की टाइपिंग जिसको नहीं पता कैसे स्टार्ट करनी है, तो मैंने एक बार बता दिया है। आप ऐसे इन इन स्टेप्स को फॉलो करके अपने टाइपिंग को 40-50 वर्ड मिनट तक ले जा सकते हो। ठीक, अगर किसी का कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट में पूछ लेना, और अगर कुछ नहीं हो तो वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को सब सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको आने वाली ऐसी यूज़फुल वीडियो मिलती रहे। ठीक है मेरे भाई, चलो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, मच्छरों से बच के रहो, डेंगू बहुत फैला हुआ है दिल्ली में। ठीक है, चलो राम राम।